Hello everyone, welcome back to this channel. In this video we will solve question number 1 of exercise 8.2 from PSEB textbook class 7. Convert the following fractions into percents. So यहाँ पर जो हमें फ्रैक्शंस दी हैं उनको हमने परसेंट्स में चेंज करना है। फर्स्ट पार्ट है वन अपॉन एट। अब पहले तो आप ये अंडरस्टैंड करो कि परसेंट्स होते क्या हैं। परसेंटेज को रिप्रेजेंट करने के लिए हम इस सिंबल का यूज़ करते हैं, ठीक है। एंड परसेंटेज का मतलब होता है कि किसी चीज़ को हमने आउट ऑफ हंड्रेड रिप्रेजेंट करना है। सो फॉर एग्जांपल अगर हमें दिया है 87 परसेंट तो इसका मतलब क्या है 87 आउट ऑफ हंड्रेड, ठीक है। इसी तरह से अगर आपको दिया है टू परसेंट तो इसका मतलब क्या है टू आउट ऑफ हंड्रेड, ठीक है। सो परसेंट को हम इस तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि कोई फ्रैक्शन दी हुई है विद एनी न्यूमरेटर, उसका अगर डिनोमिनेटर हंड्रेड दिया है तो इसको हम परसेंट की फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एन परसेंट, ठीक है। न्यूमरेटर यहाँ कोई भी हो सकता है, अगर फाइव है न्यूमरेटर फाइव अपॉन हंड्रेड तो इसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं एज फाइव परसेंट। अगर यहाँ पर ऊपर सेवन है, सेवन अपॉन हंड्रेड, तो ये आ जाएगा सेवन परसेंट, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर फ्रैक्शन है वन अपॉन एट, तो वन अपॉन एट को परसेंट में कन्वर्ट करने का इजीएस्ट मेथड क्या है, वन अपॉन एट को हंड्रेड परसेंट के साथ कर दो मल्टीप्लाई, ठीक है। अब ये जो परसेंट का साइन है ये तो आपने एंड में रखना ही है, ठीक है। बाकी का जो पोर्शन है उसको आप सॉल्व कर लो। सो वन इंटू हंड्रेड ये आ गया हंड्रेड अपॉन एट, इसको सिंप्लीफाई कर लो, फोर टू ज़ा एट, ट्वेंटी फाइव इंटू फोर हंड्रेड होता है, तो this is twenty five upon two percent. अगर आपने इसको फर्दर एक स्टेप और डेसिमल में चेंज करना है तो क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव को आप टू के साथ डिवाइड कर दो, टू वन ज़ा टू, ज़ीरो बचा, ऊपर से फाइव आया, टू टू ज़ा फोर, वन बचा, तो यहाँ एंड में डेसिमल लगा दो, डेसिमल के बाद आप एक ज़ीरो लगा दोगे, यहाँ पर क्वोशेंट में यहाँ पर भी डेसिमल लगेगा, राइट। एंड ये जो ज़ीरो लगाया है आपने एंड में, इसको आप नीचे ले आओगे, so this will be two five ज़ा टेन, ठीक है। So this is twelve point five percent, okay. वैसे भी आपको पता ही है ना कि ट्वेंटी फाइव का हाफ क्या होगा, ट्वेंटी फोर का हाफ होता है ट्वेल्व, ओके जी, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, अब बचा एक, एक का हाफ कितना होएगा, हाफ होएगा, तो हाफ को आप डेसिमल की फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करते हो, पॉइंट फाइव से। सो twelve plus point five equals to twelve point five, okay.
अब यहाँ पर आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ सकता है कि अगर आपने वन अपॉन एट को हंड्रेड परसेंट के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये जो ओरिजिनल वैल्यू है फ्रैक्शन की वन अपॉन एट, क्या ये चेंज नहीं हो जाएगी? आंसर है नो। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पर समझो हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या है। हंड्रेड, ये जो परसेंट है, परसेंट क्या रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है वन अपॉन हंड्रेड को, ठीक है। सो वन अपॉन हंड्रेड को हम परसेंट के साथ रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि परसेंटेज क्या है, कुछ पार्ट, जो भी पार्ट आप रिप्रेजेंट कर रहे हो आउट ऑफ हंड्रेड। जैसे यहाँ पर एटी सेवन परसेंट है ना, इसका क्या मतलब है, eighty seven parts out of hundred parts. जैसे यहाँ पर फाइव परसेंट है, five parts out of hundred parts, ठीक है। सो अगर हमारे पास हंड्रेड परसेंट है तो इसका मतलब क्या है, हंड्रेड, ये वाला हंड्रेड लिखा, मल्टीप्लाई बाय परसेंट का जो सिंबल है उसकी जगह पर आएगा one upon hundred. So hundred hundred ये तो आपस में कट जाएंगे, तो क्या आएगा, वन आएगा, राइट। सो वन अपॉन एट को हम बेसिकली वन के साथ ही मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अगर हम लिखते हैं यहाँ पर hundred percent, okay. So one upon eight को जब आप वन से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो फ्रैक्शन की वैल्यू में तो कोई चेंज नहीं आएगा, राइट। अगर आप किसी भी चीज़ को वन से मल्टीप्लाई करते हो तो वो चीज़ एज इट इज़ रहती है, ठीक है जी। सो अगर आपको किसी भी गिवन फ्रैक्शन को परसेंटेज में चेंज करना है तो उसको आप हंड्रेड परसेंट के साथ मल्टीप्लाई कर दो, ओके। परसेंट का सिंबल आपने एज इट इज़ रखना है एंड बाकी का जो है उसको आप सॉल्व कर लो, ठीक है जी। सो यही चीज़ आपने करनी है। क्यों ऐसा करना है वो मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर दिया है, ओके। सेकेंड पार्ट है forty nine upon fifty. So forty nine upon fifty को हमने परसेंटेज में चेंज करना है तो हम हंड्रेड परसेंट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, right. So this is equal to fifty one ज़ा फिफ्टी, फिफ्टी टू ज़ा हंड्रेड। सो फोर्टी नाइन को टू से मल्टीप्लाई करो, टू नाइन ज़ा एटीन, वन कैरी, टू फोर ज़ा eight plus one nine. So this is ninety eight percent. Next है five upon four. Five upon four को हंड्रेड परसेंट के साथ मल्टीप्लाई कर दो, फोर वन ज़ा फोर, यहाँ पर आएगा twenty five equals to twenty five into five होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव एंड साथ में लगेगा परसेंट का साइन। सो one hundred twenty five percent क्या रिप्रेजेंट करता है कि अगर हंड्रेड पार्ट्स के साथ कंपैरिजन किया जा रहा है तो आपके पास है one hundred twenty five parts. Next है one and three upon eight. ये मिक्स फ्रैक्शन है, पहले तो इसको फ्रैक्शन में चेंज कर लो, डिनोमिनेटर सेम रहेगा, एट वन ज़ा eight plus three eleven, so eleven upon eight. अब आप इलेवन अपॉन एट को परसेंटेज में चेंज कर दो, सो दिस विल बी, इसको हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर दो।
फोर टू ज़ा एट, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव आ गया, equals to eleven into five, five carry हो गया, इलेवन टू ज़ा twenty two, twenty two plus five twenty seven, so two seventy five upon two percent.
Fifty five.
अब हम इसको डिवाइड करके डेसिमल की फॉर्म में लिख लेते हैं। टू के साथ जाएगा, टू वन ज़ा टू, ज़ीरो, सेवन आ गया, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बचा, फाइव आ गया ऊपर से, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन बचा, यहाँ पर डेसिमल लगा लो, क्वोशेंट में भी डेसिमल लगेगा, डेसिमल के बाद आप एक ज़ीरो लगा लो, ज़ीरो को आप नीचे ले आओ, टेन बन गया, टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो गया। Okay, so we can write one thirty seven point five percent. So this was question number 1. In the coming videos we will solve more questions. Thanks for watching. Take care.